आज मैं आपको गॉल्जी कॉंपलेक्स के बारे में बताऊंगी सेल और नेली गॉल्जी कॉंपलेक्स इसको ट्रेफेक पोलेस आप सेल भी कहते हैं गॉल्जी कॉंपलेक्स प्लांट सेल में इसको डिक्टियोसोम कहते हैं और आम बाशा में सभी इसको गॉल्जी कॉंपलेक्स ही कहते हैं बाकी जो प्लांट सेल में पाई जाती ही गॉल्जी बाडी इसको कहते हैं डिक्टियोसोम ट्राफिक प्लिस ऑफ सेल इसलिए कहते हैं क्योंकि सभी बड़े अनुग जिनको कोशी का बाहर भीजती है गॉलजी का इसे होकर गुजड़ते हैं सबसे पहले एलेस जॉर्ज ने गॉलजी कॉंप्लेक्स को देखा कैमीलो गॉलजी ने गॉल्लू की तंत्रीका कोशीकाओं के कोशीका द्रव्य में चांदी अभी रंजन विधी द्वारा गॉलजी गाई की खोच गी कोशीकाओं में ER से संबंद थेली नुमा सरंचना है जो समों में पाई जाती है तथा जिल्ली की त्वारा बनी होती है जिसमें द्रव भरा रहता है गॉलजी बॉडी कहलाती है प्लांट सयल में सरंचना को डिक्तियोसों कहते हैं यह सम्पूर कोशीका द्रवे में विखरी होती है यह प्रव केरियोटिक जயसे बैक्टिरिया, साइनो बैक्टिरिया, माइको प्लाजमा सेल्स में absent होती है इसे उडियोसों, लाइपोकॉंड्रिया या वेकर्स बॉडी या गॉल्जी बॉडी या डाल्टन कॉंप्लेक्स के नाम से भी जाना जाता है यह लाइपो प्रोटीन की 60% प्रोटीन और 40% लिपर्ड सिंगल मेंड्रेन की बनी होती है एनिमल सेल में यह कटोरे के अकार्थी होती है सामन्य एक कोशिका में एक वाल्जी काई लेकिन लिवर सेल्स, नर्व सेल्स, प्लांट सेल्स में एक से अधिक वाल्जी काई होती है यह व्रताकार चप्ती, तस्त्री नुमा, सवन सहंती की, एनियमित अकरती की होती है उच्छे जंतु वे पादक कोशीकाओं में או यार से जुड़ी वी महीन explosion कंड रही चिकनी नेलिकाओं का बुच्छा पाये जाता है इसे गोलजी काई कहते हैं प्रतिक कोशीकाँ के केंद में करिद्ध के समीप कई गोलजी काई पाये जाता है अधिक सक्री कोशिकंगों में फूर्प से विक्सित होती है बोलजी का है की सरंचना करिवरिवर्टन शील होती है यह अनएक प्रखार की सरंचनाउं पर एक complex है यह इसकिस्पे मिलकर के बनी होती है सिस्टर डी कहते हैं इसको पुंडी का है दूसरा होता है ट्रिब्यूट्स, ननी का हैं जिसको कहते हैं, इसकी होती है वैसिकल्स या पुटिका हैं जिसको कहते हैं, या तीन से मिलकर के बंती हैं पुटिका हैं जिसको कहते हैं तो ये लार्ज वैसिकल्स कहलाती हैं तो ये चार कोशिकाँ चार तरह की कोशिकाँ से मिलकर के बंती हैं सबसे पहले सिस्टर्नी या खुंडिका हैं या चप्टे कोश भी कहते हैं दूसरा टिब्यूर्स नली का हैं तीसरा सिक्रेटरी वैसिकल्स या पुटिका हैं चौथा लार्ज वैसिकल्स या बड़ी पुटिका हैं सबसे पहले सिस्टर नहीं, यह विविन आपर से विविन आपर की बनी चप्ती, तदा तोच मुडी वी थैलियों का एक समू होता है, यह थैलिया गनी, समानातर जिल्लियों के रूपने होती है, तर्चेक समू में 4-10 तक थैलिया होती है, जो कि कहीं कहीं एंडोप्लास्मिक प्रेटिपिलम से जुड़ी होती है, एंड फैलियों की जिल्ली दोरी परत वाली होती है, एक के उपर एक खपी के रूप में वगस्तत होती है, पुंडिकाएं के मद्या नोड्स रहती है, एनिमल सेल में गोल्जिकाएं 4-10 सिस्टरनी पाई जाती है, प्लांट सेल की गोल पाउली रूप से मुड़ी होती है, जिससे यह कटोरी की आखरती ग्रैंड कर लेती है, कॉन्वेक्स विचिस्टूर्ड निप्लियस सतय पर इस्तित्थ कुंडिकाएं को से स्पेस, संपक्ष तल पर फार्मिंग फेस या सरुपर तल के दें, कॉनके विचिस्टूर्ड ला या परिपक्वन परिप कहते हैं, सिस्टर्ड या फ्लेटेंट्स, सेक्स, दो कुंडिकाओं के बीच अंतर और पाश, इंटर सिस्टर्नल फेस, स्पेस होता है, तो यह स्टेप की होती है, इसमें जो दो सतय पाईजाती है, इसमें सिस्ट फेस और प्रांस फेस, तो जो जो यह कॉंप्रेक्स साइड है, यह तो कहलाती है, सिस्ट फेस, और जो कॉंप्रेक्स साइड है, वो कहलाती है, प्रांस फेस, सिस्ट फेस की तरफ पुटी-पुटीकाएं होती है, इसका निर्मान केंब्री जिल्ली, वेर स्मूट एंडोप्लाजमिक रेडिकुलम से होता है, प्रांस फेस की तरफ बड़ी-पुटीकाएं होती है, जिसे लार्ज वैसिकल्स, यह वेक्योस कहते हैं, वाजिकाएं में दुरूरता पाई जाती है, क्योंकि इसकी दौनों सत्य अलग-अलग प्रकार्टी होती है, पुशिकाएं की प्रकर्टी वेक्रियात्मा कवस्ता के आदार पर इन हग्यों का हाकार छोटा होता है, तो यह इस प्रकार्टी भी पाई जाती हैं, तो यह अपना पी यह वाला कॉन सा है, प्रांस फेस, और उप्र वाला कॉन सा है, सिस फेस, तो इसमें बीट बीट में जो होती है, वो नोंस पाई राती है, और जो इसमें बुटिकने पाई जाती है, यहाँ पे पाई जाती है, कुछ तो छोटी-छोटी होती है, और कुछ बड़ी-बड़ी होती है, बड़ी-बड़ी होती है, सिक्ट्री वैसिकल्स, तो दौनों तरह की, दौनों तरफ पाई जाती है, उदर कुछ छोटी भी में जाती है, तो इस तरीके का रहें यह जाइटां, तो यह कहलाती है, यह जो चप्टे कोश हैं, यह कहलाते हैं, सिस्टर नी, अबे जिब्यूज, नरीकां को निर्मान, सिस्टर नी की मुखुलन या उनके सिरुपत, संकुचन उपकन होने से भी होता है, इससे दो क्रकार की पुटिकां जूरी रहती हैं, यह नरीकां खार सनंचना होती है, यह नरीकां से बनती है, यह दो क्रकार की होती है, पहली सिक्रीटरी या स्लेश्मी, त्रावी पुटिकां या छोटी पुटिकां, दूच्री ट्रांजीशनल या लार्ज वैसिकल्स, वैसिकल्स वैसिक्रीटरी मेटीरियल्स, 60% प्रोटीन, 40% पॉस्पोलिपड अकर इंबर्जीकां, इस्त्रावी पुटिकां का निर्मान, प्रांस पेस की सबसे बहर वाही सिस्टर्णी से होता है, यह दो क्रकार की होती है, रफ और स्मूद, रफ वैसिकल्स, त्यक्षूर्दरी होती है, बोला का रति पृद्धियां होती है, यह सिस्टर्णी के सिरों पर पाई जाती है, दूसरी स्मूद वैसिकल्स, सत्य चिक्नी होती है, जिसमें इस्त्रावी पदार्द पाई जाते हैं, यह द्रव्य हाईलो प्लास्म कहलाता है, दूसरी प्रकार की लार्ज वैसिकल्स, ये बड़े ठेले जैसी एनियमित ग्रंथल सरंचनाएं जो बॉल जी काई के ट्रांस फेस की दरख पाई जाती है इसका निर्मान सिस्टर्णी के विस्तार या छोटी पुटीकाओं के फ्यूजन से होता है इनमें पणी के पदार दमरा होता है अब गॉल जी काई की उत्वत्ती प्लास्मा मेंब्रेन, नुक्लियन मेंब्रेन स्मूथ एंडोप्लास्मिक रेटिकुलम से होता है रफ एंडोप्लास्मिक रेटिकुलम पर राइबोस्टों के रुप्त होने से पुंडिकाओं में बदल जाता है अब ए गोल जी गाय के functions, क्या करें हैं? सबसे पहला करें है इसका स्ट्रवन है, secretion कोशिका में जिस इस्तान पर गोल जी का स्ट्रवन होता है मा इनके दोरा 5 अधार्तों का स्ट्रवन किया जाता है इस्त्रावी कोशिकां में ये कोशिकां काफी बड़ा वे विक्सित होता है एस्त्रावी कोशिकां में कम विक्सित होता है लिवर वे पैंक्रिया सेल में निरंतर इस्त्रावन की प्रिया होती रहती है बॉल जीगा जिन पदार्तों का इस्त्रावित करती है यह इसे ENDOPLASMIC RETIGUILUM से प्राप्त होते हैं Bor ji ka अपनी सिस सतिय द्वारा पदार्थों को प्राप्त करती है अंतर प्रदरवियजालि का Bor ji ka को प्रोटीन तथा लिपिट सप्लाई करती है से प्राप्त पदार्ठों काола गाल्जिगायर र général रुक्त रन करती है, जैसे गाल्जिगायर प्रोटीन का लिपिड का ग्लाइको सीडेशन करती है, इस परिवर्टन से ले क्लाइकोट प्रोटीन वे ग्लाइको लिपिड रनते है रासाइनी कुर्पांपरंड के बाद गोलजीका पदार्तों को पुटीकाउं को बरकर अपनी प्रांस सत्य से कोशिका के बाहर निकाल देती है यह रिवर्स पिन्नो साइटोसिस यह विद्ट क्रमित कोशिका पाहिन की क्लिया है सभी ब्रेयर करनों जिनको कोशिका बाहर बेशती है गोलजीकाई से होकर बुजड़ते हैं अथे गोलजीकाई को प्रिंसिपल डारेक्टर ओफ मैक्रो मॉलिक्विलर ट्रैफिक इन सेल भी कहते हैं दूसरा कारेल फॉर्मेशन ओफ हॉर्मोन्स एंडोक्रेन ग्लैंड की कोशिकाई में गोलजीकाई हॉर्मोन सेक्रीशन में मदद करती हैं थाइराइड ग्लैंड की सेल्स में गोलजीकाई में किसी भी प्रकार की शर्ती के परिनाम सरूप थाइराइड हॉर्मोन के स्प्रवन में कमी आती हैं तीसरा, formation of cell plate in plants. कोशी का विवाजन में, cell plate के निर्मान के समय, गॉलजी कंतर की पुटिकाईं कटकर, cell plate या cell पठ्टिका कोशी का पठ्टिका की और सरखते रहते हैं, और नए कोशी का पठ्टिका का निर्मान करते हैं. चौता function है, cell wall formation. plant cell में, cytokinesis के समय, cell plate का निर्मान करती हैं, गॉलजी गाएं ऐसे पठ्टिका का निर्मान करती हैं, जो cell wall का निर्मान करते हैं. फिर नेक्स है, health and enzyme formation. गॉलजी गाएं enzyme synthesis के center होते हैं, amylase digestion enzyme का sensation करती हैं, यह है गॉलजी के बारे में बतायां, और जो इसमें cell organelles होती हैं, वो इस प्रकार से हैं, कि जो plant cell या animal cell, plant cell में जो cell organelles आती हैं, वो हैं, पहले, गॉलजी का है, गॉलजी बाडी, दूसरा है, endoplasmic reticulum, फिर है vacuoles, जो कि plant cell में सबसे आदा बड़ी क्या होती हैं, वेकल्स, बेकल उकलेस, चलोल्लस्क चलोरोकॉंग जो में सबस्ज़क्तर escrito हैं, और ऑ्रोज ह्यजंग। परोग्रीजम्स ये बाइला किया और मैक्रोटीबूल्स इस्पेरियोसम्स तो ये तीन जो सैल और नहीं है ये दबल मेंब्रेन है इसपर तो और ही जिल्दी पाइद राती है और जो ये नंबर वन टू त्री पोर पाइद सेवन ये सारी जो है वो कैसी सिंगल मेंब्रेन इसमें लाइसोसम्स भी आते हैं और जो राइबोसम है ये है नंब्रेन लेस इस पर कोई जिल्दी नहीं पाइद आती है और है जो जोुआ है लाइदा जैने अृब्रेनर झाएद ंदी दॉआदे हैं चाहाद आते हैं